C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय-6, Poornank, पृष्ठ 134। 6.3 Poornankon ko jodna। इन्हें कीजिए। ऊपर और नीचे जाना या चलना। मोहन के घर में छत पर जाने के लिए और नीचे गोदाम में जाने के लिए सीढ़ियां बनी हुई हैं। आइए छत पर जाने के लिए सीढ़ियों की संख्या को धनात्मक Poornank मानें और नीचे गोदाम में जाने के लिए सीढ़ियों की संख्या को ऋणात्मक Poornank मानें तथा भूमि तल से निरूपित संख्या को शून्य मानें। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए और अपने उत्तर को पूर्णांकों के रूप में लिखिए। ए. भूमि तल से 6 सीढ़ी ऊपर चलिए। बी. भूमि तल से 4 सीढ़ी नीचे चलिए। सी. भूमि तल से 5 सीढ़ी ऊपर चलिए और फिर वहां से 3 सीढ़ी और ऊपर चलिए। डी. भूमि तल से 6 सीढ़ी नीचे चलिए और फिर वहां से 2 सीढ़ी और नीचे चलिए। ई. भूमि तल से 5 सीढ़ी नीचे चलिए और फिर वहां से 12 सीढ़ी ऊपर चलिए। एफ. भूमि तल से 8 सीढ़ी नीचे चलिए और फिर वहां से 5 सीढ़ी ऊपर चलिए। जी. भूमि तल से 7 सीढ़ी ऊपर चलिए और फिर वहां से 10 सीढ़ी नीचे चलिए। अमीना ने इन्हें नीचे दिखाए अनुसार लिखा। ए प्लस 6, बी माइनस 4, सी प्लस 5 जमा प्लस 3 बराबर प्लस 8, डी माइनस 6 जमा माइनस 2 बराबर माइनस 4, ई माइनस 5 जमा प्लस 12 बराबर प्लस 7, एफ माइनस 8 जमा प्लस 5 बराबर माइनस 3, जी प्लस 7 जमा माइनस 10 बराबर 17 है। उसने कुछ गलतियां की हैं। क्या आप उसके उत्तरों की जांच कर सकते हैं और गलतियों को सही कर सकते हैं? पृष्ठ 135। प्रयास कीजिए। भूमि पर क्षैतिज Sankhya Rekha के रूप में एक आकृति खींचिए जैसा कि नीचे दर्शाया गया है। उपरोक्त उदाहरण में दिए प्रश्नों की ही तरह कुछ प्रश्न बनाइए और फिर उन्हें अपने मित्रों को हल करने के लिए कहिए। एक खेल। एक संख्या पट्टी लीजिए जिस पर प्लस 25 से माइनस 25 तक के Poornank लिखे हों।
दो पासे लीजिए, जिनमें से एक पर एक से छह तक की संख्याएँ अंकित हों और दूसरे पर तीन प्लस चिन्ह और तीन माइनस चिन्ह अंकित हों। खिलाड़ी भिन्न-भिन्न रंगों के बटन या प्लास्टिक के काउंटर संख्या पट्टी पर शून्य स्थान पर रखेंगे। दोनों पासों को प्रत्येक बार फेंकने के बाद खिलाड़ी देखेगा कि उसने उन पासों पर क्या प्राप्त किया है। यदि पहले पासे पर तीन और दूसरे पासे पर माइनस आता है तो उसे माइनस तीन प्राप्त हुआ है। यदि पहला पासा पाँच दर्शाता है और दूसरा पासा प्लस दर्शाता है तो उसे प्लस पाँच प्राप्त हुआ है। जब किसी खिलाड़ी को प्लस चिन्ह प्राप्त होता है तो वो आगे की दिशा में यानी प्लस पच्चीस की ओर चलता है और जब किसी खिलाड़ी को माइनस चिन्ह प्राप्त होता है तो वह पीछे की ओर यानी माइनस पच्चीस की ओर चलता है। प्रत्येक खिलाड़ी दोनों पासों को एक साथ फेंकता है। वह खिलाड़ी जिसका बटन या काउंटर माइनस पच्चीस को छू लेता है, वह खेल से बाहर हो जाता है और वह खिलाड़ी जिसका बटन या काउंटर प्लस पच्चीस को छू लेता है, वह खेल में जीत जाता है। आप इसी खेल को ऐसे बारह कार्ड लेकर जिन पर प्लस एक, प्लस दो, प्लस तीन, प्लस चार, प्लस पाँच और प्लस छह तथा माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच और माइनस छह अंकित हों, भी खेल सकते हैं। कार्ड निकालने के प्रत्येक प्रयत्न के बाद उन्हें फेंट लीजिए। कमला, रेशमा और मीनू इस खेल को खेल रही हैं। पृष्ठ 136। कमला ने तीन लगातार प्रयत्नों में प्लस तीन, प्लस दो, प्लस छह प्राप्त किया। उसने अपना काउंटर प्लस ग्यारह पर रख दिया। रेशमा ने माइनस पाँच, प्लस तीन और प्लस एक प्राप्त किया। उसने अपना काउंटर माइनस एक पर रख दिया। मीनू ने तीन लगातार प्रयत्नों में प्लस चार, माइनस तीन और माइनस दो प्राप्त किया। उसका काउंटर किस स्थान पर रखा जाएगा? माइनस एक पर या प्लस एक पर? इन्हें कीजिए। दो भिन्न भिन्न रंगों के सफेद और काले रंगों के दो बटन लीजिए। आइए एक सफेद बटन को प्लस एक और एक काले बटन को माइनस एक से व्यक्त करें। एक सफेद बटन प्लस एक और एक काले बटन माइनस एक का युग्म शून्य व्यक्त करेगा, अर्थात एक जमा माइनस एक बराबर शून्य। निम्नलिखित सारणी में पूर्णांकों को रंगीन बटनों की सहायता से दिखाया गया है।
रंगीन बटन Poornank, पाँच सफ़ेद बटन बराबर पाँच, तीन काले बटन बराबर माइनस तीन, एक सफ़ेद और एक काला बटन बराबर शून्य। आइए इन रंगीन बटनों की सहायता से पूर्णांकों को जोड़ें। निम्नलिखित सारणी को देखिए और उसे पूरा कीजिए। तीन सफ़ेद बटन जमा दो सफ़ेद बटन बराबर पाँच सफ़ेद बटन, प्लस तीन जमा प्लस दो बराबर प्लस पाँच, दो काले बटन जमा एक काला बटन बराबर तीन काले बटन, माइनस दो जमा माइनस एक बराबर माइनस तीन, चार सफ़ेद बटन जमा एक सफ़ेद बटन बराबर पाँच सफ़ेद बटन, डैश, चार काले बटन जमा दो काले बटन बराबर डैश डैश। जब आप दो धनात्मक Poornank प्राप्त करें तो उन्हें जोड़िए, जैसे प्लस तीन जमा प्लस दो बराबर प्लस पाँच बराबर तीन जमा दो है। जब आप दो ऋणात्मक Poornank प्राप्त करें तो भी उन्हें जोड़िए, परंतु उत्तर में ऋण चिन्ह माइनस लगा दें, जैसे माइनस दो जमा माइनस एक बराबर माइनस तीन है। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित का योग ज्ञात कीजिए। ए माइनस ग्यारह जमा माइनस बारह, बी प्लस दस जमा प्लस चार, सी माइनस बत्तीस जमा माइनस पच्चीस, डी प्लस तेईस जमा प्लस चालीस। पृष्ठ एक सौ सैंतीस। अब इन्हीं बटनों की सहायता से एक धनात्मक Poornank और एक ऋणात्मक Poornank को जोड़िए। बटनों को युग्मों में हटाइए, अर्थात एक सफ़ेद बटन और एक काले बटन को साथ लेकर हटाइए। चूँकि प्लस एक जमा माइनस एक बराबर शून्य, शेष बटनों की जाँच कीजिए। ए माइनस चार जमा प्लस तीन बराबर माइनस एक जमा माइनस तीन जमा प्लस तीन बराबर माइनस एक जमा शून्य बराबर माइनस एक। बी प्लस चार जमा माइनस तीन बराबर प्लस एक जमा प्लस तीन जमा माइनस तीन बराबर प्लस एक जमा शून्य बराबर प्लस एक। आप देख सकते हैं कि चार घटा तीन का उत्तर एक है और माइनस चार जमा तीन बराबर माइनस एक है। अतः जब आपको एक धनात्मक Poornank और एक ऋणात्मक Poornank को जोड़ना हो तो आपको इन पूर्णांकों के संख्यात्मक मानों यानी न्यूमेरिकल वैल्यूज को देखकर दोनों संख्याओं में बड़ी संख्या जांचने के लिए उनके साथ लगे प्लस या माइनस यानी धन या ऋण चिन्हों को छोड़ दीजिए।
सहायता के लिए कुछ और उदाहरण नीचे दिए जा रहे हैं। सी प्लस पाँच जमा माइनस आठ बराबर प्लस पाँच जमा माइनस पाँच जमा माइनस तीन बराबर शून्य जमा माइनस तीन बराबर माइनस तीन। डी प्लस छः जमा माइनस चार बराबर प्लस दो जमा प्लस चार जमा माइनस चार बराबर प्लस दो जमा शून्य बराबर प्लस दो। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित में प्रत्येक का योग ज्ञात कीजिए। ए माइनस सात जमा प्लस आठ, बी माइनस नौ जमा प्लस तेरह, सी प्लस सात जमा माइनस दस, डी प्लस बारह जमा माइनस सात। छह दशमलव तीन दशमलव एक। Sankhya Rekha पर Poornankon ko jodna, योग। भिन्न भिन्न रंगों के बटनों का प्रयोग करके Poornankon ko jodna सदैव सरल नहीं होता है। क्या हमें जोड़ने के लिए Sankhya Rekha का प्रयोग करना चाहिए? एक, आइए Sankhya Rekha पर तीन और पाँच को जोड़ें। पृष्ठ 138। Sankhya Rekha पर पहले हम शून्य से प्रारंभ करके शून्य के दाईं ओर तीन कदम चलते हैं और तीन पर पहुँचते हैं। फिर हम तीन के दाईं ओर पाँच कदम चलते हैं और आठ पर पहुँचते हैं। आकृति छह दशमलव चार। इस प्रकार हमें तीन जमा पाँच बराबर आठ प्राप्त होता है। दो, आइए Sankhya Rekha पर माइनस तीन और माइनस पाँच को जोड़ें। Sankhya Rekha पर पहले हम शून्य से प्रारंभ करके शून्य के बाईं ओर तीन कदम चलते हैं और माइनस तीन पर पहुँचते हैं। फिर हम माइनस तीन के बाईं ओर पाँच कदम चलते हैं और माइनस आठ पर पहुँचते हैं। आकृति छह दशमलव पाँच। इस प्रकार हमें माइनस तीन जमा माइनस पाँच बराबर माइनस आठ प्राप्त होता है। हम देखते हैं कि जब हम किन्हीं दो धनात्मक पूर्णांकों को जोड़ते हैं तो योग एक धनात्मक Poornank होता है। जब हम दो ऋणात्मक पूर्णांकों को जोड़ते हैं तो योग एक ऋणात्मक Poornank होता है। तीन, मान लीजिए हम Sankhya Rekha पर प्लस पाँच और माइनस तीन का योग ज्ञात करना चाहते हैं। पहले हम Sankhya Rekha पर शून्य से प्रारंभ करके शून्य के दाईं ओर पाँच कदम चलते हैं और पाँच पर पहुँचते हैं। फिर हम पाँच के बाईं ओर तीन कदम चलते हैं और दो पर पहुँचते हैं। आकृति छह दशमलव छह। इस प्रकार प्लस पाँच जमा माइनस तीन बराबर दो है।
चार। इसी प्रकार आइए Sankhya Rekha पर माइनस पाँच और प्लस तीन का योग ज्ञात करें। पृष्ठ एक सौ उनतालीस। पहले हम शून्य से प्रारंभ करके शून्य के बाईं ओर पाँच कदम चलते हैं और माइनस पाँच पर पहुँचते हैं। फिर हम माइनस पाँच के दाईं ओर तीन कदम चलते हैं और माइनस दो पर पहुँचते हैं। इस प्रकार माइनस पाँच जमा प्लस तीन बराबर माइनस दो है। आकृति छह दशमलव सात। यदि किसी Poornank में एक धनात्मक Poornank जोड़ा जाता है तो परिणामी Poornank दिए हुए Poornank से बड़ा हो जाता है। यदि किसी Poornank में एक ऋणात्मक Poornank जोड़ा जाता है तो परिणामी Poornank दिए हुए Poornank से छोटा हो जाता है। प्रयास कीजिए। एक, Sankhya Rekha का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित योग ज्ञात कीजिए। ए माइनस दो जमा छह, बी माइनस छह जमा दो। ऐसे दो और प्रश्न बनाइए तथा Sankhya Rekha की सहायता से उन्हें हल कीजिए। दो, Sankhya Rekha का प्रयोग किए बिना निम्नलिखित का योग ज्ञात कीजिए। ए प्लस सात जमा माइनस ग्यारह, बी माइनस तेरह जमा प्लस दस, सी माइनस सात जमा प्लस नौ, डी प्लस दस जमा माइनस पाँच। ऐसे पाँच प्रश्न और बनाइए तथा उन्हें हल कीजिए। आइए तीन और माइनस तीन को जोड़ें। पहले हम शून्य से प्रारंभ करके शून्य के दाईं ओर तीन कदम चलकर तीन पर पहुँचते हैं। फिर हम तीन के बाईं ओर तीन कदम चलते हैं। अंत में हम कहाँ पहुँचते हैं? आकृति छह दशमलव आठ से हम देख सकते हैं कि हम शून्य पर पहुँच गए हैं। अतः तीन जमा माइनस तीन बराबर शून्य है। इसी प्रकार यदि हम दो और माइनस दो को जोड़ें तो हमें शून्य प्राप्त होगा। इस प्रकार संख्या युग्मों तीन और माइनस तीन, दो और माइनस दो इत्यादि संख्याओं को जोड़ने पर शून्य प्राप्त होता है। ऐसी संख्याएँ एक दूसरे के योज्य प्रतिलोम यानी एडिटिव इनवर्स कहलाती हैं। छह का योज्य प्रतिलोम क्या है? माइनस सात का योज्य प्रतिलोम क्या है? उदाहरण तीन, Sankhya Rekha का प्रयोग करते हुए वो Poornank लिखिए जो ए माइनस एक से चार अधिक है, बी तीन से पाँच कम है। हल ए, हम वह Poornank ज्ञात करना चाहते हैं जो माइनस एक से चार अधिक है, इसलिए हम माइनस एक से प्रारंभ करते हैं और माइनस एक के दाईं ओर चार कदम चलते हैं। इससे हम तीन पर पहुँच जाते हैं, जैसा कि नीचे आकृति छह दशमलव नौ में दर्शाया गया है। पृष्ठ 140। अतः माइनस एक से चार अधिक Poornank तीन है।
बी, हम वह Poornank ज्ञात करना चाहते हैं जो तीन से पाँच कम है, इसलिए हम तीन से प्रारंभ करते हैं और तीन के बाईं ओर पाँच कदम चलते हैं। इस प्रकार हम माइनस दो पर पहुँच जाते हैं, जैसा कि आकृति छह दशमलव एक शून्य में नीचे दिखाया गया है। अतः तीन से पाँच कम Poornank माइनस दो है। उदाहरण चार, माइनस नौ जमा प्लस चार जमा माइनस छह जमा प्लस तीन ज्ञात कीजिए। हल, हम संख्याओं को इस प्रकार पुनर्व्यवस्थित कर सकते हैं कि धनात्मक Poornank एक समूह में हों और ऋणात्मक Poornank एक समूह में हों। इस प्रकार माइनस नौ जमा प्लस चार जमा माइनस छह जमा प्लस तीन बराबर माइनस नौ जमा माइनस छह जमा प्लस चार जमा प्लस तीन बराबर माइनस पंद्रह जमा प्लस सात बराबर माइनस आठ जमा माइनस सात जमा प्लस सात बराबर माइनस आठ जमा शून्य बराबर माइनस आठ। उदाहरण पाँच, तीस जमा माइनस तेईस जमा माइनस तिरसठ जमा प्लस पचपन का मान ज्ञात कीजिए। हल, तीस जमा प्लस पचपन जमा माइनस तेईस जमा माइनस तिरसठ बराबर पिचासी जमा माइनस छियासी बराबर माइनस एक। उदाहरण छः, माइनस दस, बानवे, चौरासी और माइनस पंद्रह का योग ज्ञात कीजिए। हल, माइनस दस जमा बानवे जमा चौरासी जमा माइनस पंद्रह बराबर माइनस दस जमा माइनस पंद्रह जमा बानवे जमा चौरासी बराबर माइनस पच्चीस जमा एक सौ छिहत्तर बराबर एक सौ इक्यावन। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.